को Akshay Tritiya है। यह दिन का इतना अच्छा महत्व है, सोने का खरीदना भी अति शुभ माना गया है।
बाबा, Akshay Tritiya कब मनाया जाएगा और इस दिन लोग सोना की कब खरीदारी कर सकते हैं, क्या शुभ मुहूर्त है?
सबसे पहले कि Akshay Tritiya इस वर्ष 10 मई 2024 को मनाया जाएगा। कहा जाता है Akshay Tritiya रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश होता है और रोहिणी नक्षत्र में इसका एक अलग महत्व है और रोहिणी नक्षत्र में इस पर्व को करने से 1000 गुना फल की प्राप्ति होती है। इसमें सबसे पहले वर्तमान में जो है वह खरीदारी पर विशेष जोर दिया गया है, उसमें भी सोने की खरीदारी पर कहा जाता है कि Akshay Tritiya में लोग सोने की खरीदारी करें तो बहुत अच्छी बात है। जिस प्रकार हम लोग धनतेरस के दिन सोने की खरीदारी करते हैं, क्योंकि उस दिन माता लक्ष्मी का दिन माना जाता है, उसी प्रकार Akshay Tritiya में यह भगवान विष्णु का दिन माना जाता है और अर्धांगिनी है माता लक्ष्मी भगवान विष्णु के, तो नाम ही है अक्षय, जिसका कोई सीमा नहीं है। इसमें इस बार का जो 10 मई 2024 का जो Akshay Tritiya जो पड़ रही है, इसमें कई योग अंकित हैं। गजकेसरी योग, सुकर्मा योग, शश योग, ये तीनों योग जो है बहुत ही अत्यंत शुभ फलदायक माना जाता है ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक। इस योग का प्रारंभ सुबह से ही शुरू हो जाती है। जहां तक खरीदारी की बात है तो 5 बजे सुबह तो कोई दुकान खुलती नहीं है। दुकान जब भी खुलेगी 9 बजे 10 बजे के बाद ही खुलेगी। तो जब भी आप खरीदारी करने के लिए जाएं, दिन भर का जो योग है वह योग आपको शुभ फल प्राप्त करेगा और उससे आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। तो ये खरीदारी से पहले मैं ये Akshay Tritiya के बारे में कहना चाहता हूं, इसका महत्व, ये खरीदारी के लिए इसका महत्व बहुत कम है। इसकी महत्व जो है यह पुण्य कमाने की महत्व है। हम लोग जो सनातन धर्म के लोग हैं, इस Akshay Tritiya को अक्षय की प्राप्ति करना चाहते हैं और ये सभी आदमी चाहता है कि हम कष्ट क्लेश दुख से हमेशा दूर रहें। तो यह कैसे संभव है? बिना धर्म के यह संभव नहीं है। जब तक आप धर्म नहीं कीजिएगा तब तक हमारा कष्ट क्लेश दुख समाप्त नहीं होगा। तो धर्म के लिए समय चाहिए, धर्म के लिए एक ऐसा मुहूर्त चाहिए जो धर्म अगर हम करें तो उस धर्म का 1000 गुना फल हमको मिले। तो ये Akshay Tritiya के दिन भगवान विष्णु और लक्ष्मी की आराधना की जाती है। एक चीज और है, इसी Akshay Tritiya के दिन परशुराम जयंती भी मनाया जाता है। भगवान परशुराम भगवान विष्णु के छठे अवतार हैं और इस दिन हम लोग परशुराम जयंती जो मनाते हैं बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं। भगवान परशुराम इस धरती को मेंटेन किया। लोग कहते हैं नरसंहार किए, जी नहीं, वो नरसंहार नहीं किए। जो अत्याचारी थे, जो इस धरती को कोलाहल में मचा दिए थे इस धरती पर, उसको मेंटेन करने के लिए कहता है जब जब धर्म की हानि होगी तब तब विधाता जन्म लेंगे यहाँ। तो इस धरती पर धर्म की हानि होने लगी थी, तो भगवान विष्णु छठे अवतार में भगवान परशुराम के रूप में जन्म लिए और इस धरती पर से अधर्म का नाश करने लगे और धर्म पर का पताका फहराने लगे। इसलिए आज हम लोग परशुराम जी का जयंती Akshay Tritiya के दिन मनाते हैं। जहां तक इसके साथ हम कहना चाहते हैं, इस दिन गंगा स्नान का सबसे उत्तम दिन माना जाता है, क्योंकि शास्त्र ने कहा है कि गंगा का जो अवतरित हुई थी वो Akshay Tritiya के दिन धरती पर अवतरित हुई थी। तो इस दिन जहां तक हो सके अगर गंगा स्नान का मौका लगता है तो गंगा स्नान कर लें। गंगा स्नान के पश्चात उस दिन Akshay Tritiya के दिन दान पुण्य करने के भी विधान रखा गया है, जिसमें अनाज का दान, वस्तु का दान, जल का दान, जलपात्र का दान सबसे उत्तम माना गया है। अगर आप गंगा स्नान करके आते हैं तो सबसे उत्तम दान है जलपात्र का दान। पहले लोग क्या करते थे और आज भी लोग करते हैं, मिट्टी का सुराही इस दिन लोग दान देते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि मिट्टी की सुराही वो अपवित्र जल को भी पवित्र कर देता है, शुद्धता ला देती है और उस जल को ठंडा कर देता है। और ठंडा जल जब हम लोग पीते हैं इस गर्मी के मौसम में, आत्मा और मन सब तृप्त हो जाता है। जिसका आत्मा और मन तृप्त हो जाएगा वो तो आपको प्रेम से आशीर्वाद देगा ही। दीर्घायु भव, चिरंजीवी भव, सौभाग्यवती भव, कई आशीर्वादों से मन धारा की तरह निकलने लगता है और लोग आशीर्वाद देते हैं और वही आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है और हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसके साथ साथ हम कहना चाहते हैं कि आज के ही दिन सतयुग, द्वापर युग और त्रेता युग का प्रारंभ की गणना हुई थी और इसी दिन से इस युग की गणना का प्रारंभ स्टार्ट हुआ। इसके साथ साथ एक और शुभ कार्य इस दिन होता है, Akshay Tritiya के ही दिन बद्रीनाथ का पट भी खुलता है।
तो हम सभी लोग उस Akshay Tritiya के दिन भगवान बद्रीनाथ का यहीं से सुमिरन करेंगे कि प्रभु हमारे परिवार पर अपना विशेष कृपा रखना, हमारे समाज पर विशेष कृपा रखना, हमारे समाज के बंधु बांधव पर विशेष कृपा रखना, हमारे देश पर कृपा रखना, इस विश्व की शांति को बनाए रखना।
इस बार शुभ मुहूर्त कितने बजे से है?
इस बार जो है सोने की खरीदारी का जो शुभ मुहूर्त है वह प्रातः काल से ही शुरू हो जाता है। मगर प्रातः काल में तो दुकानदार दुकान खोलेगा नहीं, इसलिए 9:30 बजे के बाद और 11:30 बजे तक आप खरीदारी का शुभ मुहूर्त है। उसके बाद 12:30 बजे से लेकर के 2 बजे दोपहर तक मुहूर्त है। इसके बाद सबसे लास्ट का जो मुहूर्त है वह संध्या 5:30 बजे से लेकर के रात्रि 9:30-10 बजे तक आप खरीदारी कर सकते हैं। तो ये सोने की खरीदारी आज के दिन बहुत ही शुभ माना जाता है और इसी दिन आप खरीदारी के साथ साथ शुभ कार्य भी करें, अन्न का दान करें, पंखा का दान करें, वस्तु का दान करें। इसके साथ आप जो पात्र है, सुराही जिसे हमने कहा, उसका दान कीजिए, सत्तू का दान कीजिए, दूध दही अनाज का दान कीजिए, तो 1000 गुना फल आपको मिलेगा।
परिचय बताएं।
मेरा नाम है पंडित मनोत्पल झा ज्योतिषी महाराज जी हाता।